sarada knitting channel में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? देखिए सुंदर सा डिज़ाइन, आप लोग दंग रह जाएंगे ये जानकर। सिर्फ एक लाइन का बहुत ही आसान ये डिज़ाइन और कितना सुंदर मफलर बना है। शॉल बनाइए, स्टोल बनाइए, रिवर्सिबल डिज़ाइन है, बहुत ही प्यारा, बहुत ही आसान, देखने में बहुत ही खूबसूरत। वीडियो ज़रूर अंत तक देखिएगा।
आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए बहुत ही आसान ये बुनाई है क्योंकि वन रो रिपीट पैटर्न है, सिर्फ एक सलाई का ये डिज़ाइन है और फुल्ली रिवर्सिबल, दोनों तरफ बिल्कुल एक जैसा है। तो हम बुनाई देखेंगे, फंदे वगैरह कितने डाले गए हैं इस मफलर में वो समझेंगे, और इसमें ये जो झालर लगाई है उसको देखते हैं। तो हमारे वीडियोस हैं झालर कैसे लगाएं, उनके लिंक्स हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहां पर आप ज़रूर देख लें। यहाँ पर मैं सबसे पहले आपको एक तरह से झालर लगाकर ही दिखा देती हूँ। तो झालर लगाने के लिए हम ऊन को काटते हैं। मैंने छः ऊन ली हैं, ये सिक्स ऊन के ये पीसेस हैं और इसकी लंबाई लगभग दस इंच है। ये दस इंच के करीब आप काट लीजिए, इतना तो काटना ही पड़ेगा, नहीं तो गांठ लगाने में मुश्किल होती है। किसी किताब के ऊपर, बुक के ऊपर हम लपेट कर फिर इसको हम काट लेते हैं और ये हमारा बनकर तैयार हो जाता है। तो इसको अब हम यहाँ पर लगाएंगे। ये हम दूरी अपने आप देख लेते हैं कि कितनी कितनी दूरी पर लगाना है, वो आपकी इच्छा है। जैसे ये मैंने छः ऊन के टुकड़े लिए हैं, तो हम अगर हम कम ऊन के टुकड़े लेते तो हम और पास-पास भी लगा सकते हैं और ज़्यादा लेकर थोड़ा दूर-दूर लगा सकते हैं। तो इस तरह से कुछ-कुछ बातें हैं, बाकी तो ये सब हमारी खुशी, हमारी इच्छा के ऊपर है, जैसा हम चाहें वैसा कर सकते हैं। ये ऊन के सारे टुकड़ों को एक समान, एक बराबर ले आना होता है और उसके बाद यहाँ पर इसको थोड़ा सा ऐसे इमेठा और उसके बाद यहाँ से निकालकर हम इसको गांठ लगा रहे हैं। एकदम मजबूत वाली झालर है ये, खुलने का कोई चक्कर नहीं है। तो यहाँ पर मुझे इस जगह में अभी मैंने आपको ये लगाकर दिखाया, देखिए है ना। तो ये हमारी झालर की बात हो गई।
कैंची से एक्स्ट्रा ऊन को एक सीध में काट दीजिए।
आइए अब हम बुनाई की बात करते हैं। इस बुनाई के लिए हमको multiple of seven plus five, सात के गुणा से जमा पाँच, multiple of seven plus five फंदों की स्टिचेस की जरूरत है। जैसे आप सात का पहाड़ा बोलते जाइए और मानिए सत्तर आ गया तो उसके बाद पिछहत्तर, है ना। यहाँ पर हमने लिए हैं सैतालीस फंदे, फोर्टी सेवन स्टिचेस हमने लिए हैं। तो अब फोर्टी सेवन स्टिचेस लिए हैं और आठ नंबर की, आठ नंबर की सलाई से हम बुन रहे हैं।
तो देखिए अब ऊन है माइक्रो और इसकी चौड़ाई आई है लगभग साढ़े आठ इंच, है ना। तो अब आपके ऊपर है, आपको स्टोल बनाना है, शॉल बनाना है, तो स्टोल तो देखिए बीस बाईस इंच का काफ़ी होता है चौड़ा, तो उस हिसाब से आप फंदों को बढ़ाते चले जाएंगे। तो शॉल की आपको जितनी चौड़ाई रखनी है, अगर तीस इंच रखनी है तो उस हिसाब से आप फंदे बढ़ाएंगे। तो ये मैंने आपको एक अंदाज बता दिया कि सैंतालीस फंदों में ये लगभग साढ़े आठ इंच के करीब हो गया है। आगे बढ़ते हैं, अब हम आते हैं बुनाई पर। एक लाइन का डिज़ाइन है जो हम बुनेंगे अभी, वही हमको बार-बार दोहराना है। फंदे हमने डाल लिए हैं, multiple of seven plus five, सात के गुणा से जमा पाँच फंदे। तो देखिए ये हम पहले पांच फंदों को सीधा बुन रहे हैं। अच्छा, मैं आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आपको एक बात बताती हूँ कि यहाँ पर ये जो पट्टी आ रही है ये पांच फंदों की आ रही है। अगर इसमें ना बहुत ही आसान है, अगर आप चाहते हैं तो इस पट्टी को चौड़ा कर लीजिए, सात फंदों की कर लीजिए। अगर आप स्टोल बना रहे हैं, शॉल बना रहे हैं, तो ये पट्टी आप चौड़ी कर सकते हैं, तो उससे ना ये अच्छा हो जाएगा। मफलर में थोड़ी छोटी पट्टियां ठीक लगती हैं, लेकिन अगर शॉल है, स्टोल है तो उसमें और थोड़ी बड़ी पट्टी भी अच्छी लगेगी। तो ये मैंने आपको बता दी। और उसी हिसाब से अभी आप जब बुनोगे ना इसको थोड़ा सा, तो आप समझ लोगे कि आप किस हिसाब से इसके फंदों को एडजस्ट कर सकते हो। अगर आपने यहाँ सात फंदे लिए हैं ना, तो ये सात, सेवन और ये दो, आठ, नौ, तो फिर आपको multiple of nine जमा सात, multiple of nine plus seven फंदे आपको डालने हैं। मतलब इन दोनों का जितना है योग उतने तो हमको गुणा करने होते हैं, और फिर जो ये पट्टी के जो फंदे हैं वो हमें प्लस करने हैं कि हमारी लास्ट में ये पट्टी आ जाए, दोनों तरफ हमारा एक जैसा हो जाए, राइट साइड भी ये पट्टी रहे और लेफ्ट साइड भी ये पट्टी रहे। तो ये फंदों का बढ़ाना आप समझ लेंगे। तो अब हम शुरू कर रहे हैं आज की बुनाई। पांच फंदे हमने सीधे बुने। अब हम ऊन ले आए अंदर की तरफ और ऊन को हमने लपेटा और अगले दो फंदों में उल्टे का जोड़ा बुना। ठीक, ऊन ले गए बाहर की तरफ, अगले पांच फंदों को सीधा बुना, तीन, चार और पांच। फिर से देखिए ये ऊन को हमने इस तरह से लपेट लिया क्योंकि अगले दो फंदों को हमें उल्टा जोड़ा बनाना है। ये जोड़ा बनाया, ऊन बाहर की तरफ ले गए, पांच फंदे सीधे। आपने देखा कितनी आसान ये बुनाई हुई। अभी मैं आपको पलट कर और दिखाऊंगी। अभी ये हम आए यहाँ पर, फिर से पांच फंदे सीधे, दो, तीन, चार और पांच। ऊन को लपेटा, इसको यार्न ओवर कह देते हैं, यार्न राउंड नीडल कह देते हैं, वूल राउंड नीडल, दो उल्टे का जोड़ा। बस इसी तरह से हमको ये अपनी सलाई पूरी बुननी है। आखिरी बार हमने ये ऊन लपेटी, दो उल्टे का जोड़ा बनाया और ऊन बाहर की तरफ, और ये पांच फंदे सीधे बुने। अभी मैं आपको पलट कर दिखाती हूँ और फिर दिखाती हूँ कि कैसे ये जाली वाली जगह हमारी सुंदर सी बन रही है। ये हम पलटेंगे सलाई को अपना और फिर से हमको वही दोहराना है। पांच फंदे सीधे, तीन, चार और पांच, फिर से ऊन लपेटी और ये फिर से दो उल्टे का जोड़ा। तो ये एक बार हमारी जाली इधर बन जाती है जब हम इधर से जा रहे हैं, और जब उधर से आते हैं तो इधर वाली जाली बन जाती है। तो ये तो हमारी बुनाई की बात हुई। अब मैं आपको थोड़ा फंदे बंद करके और दिखा देती हूँ कि जहाँ पर जाली होती है ना, वहाँ पर हमको फंदे थोड़े ध्यान से बंद करने हैं कि वो टाइट ना हो, वरना जो इसकी ये किनारी है ना वो सिकुड़े ना। ये, ये चौड़ा है और किनारी टाइट है, ऐसा नहीं होना है। तो इसलिए मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ अभी। देखिए जो ये हमारे पांच फंदे हैं इनको तो हम नॉर्मल बंद करेंगे। अगर आपका हाथ टाइट है तो इस बात को ध्यान से समझिए। आठ नंबर से मैं बुन रही हूँ या आप आठ नंबर से बुन रहे हैं और फंदे बंद करने में आपका हाथ टाइट है तो आप सात नंबर की सलाई ले लीजिए, उससे आप बंद करिए तो ये लूज एक समान इसका खिंचाव आना चाहिए। तो ये मैंने बंद करे। अब मानिए जाली की जगह पे हम आए हैं और हमारा यहाँ खिंचाव आ जाएगा, ये टाइट हो जाएगा, ऐसा हमने मान लिया। तो एक ट्रिक है, ये मैंने एक फंदा बनाया, ये नकली फंदा बना लिया, ठीक है, समझ में आई बात। और इस नकली फंदे के ऊपर से मैंने इसको उतार दिया। तो मैंने ये जो जाली की जगह है इसकी जगह के बराबर एक फंदा मैंने नकली बंद कर दिया। फिर अगला फंदा बनाया और इसको बंद कर दिया। अब यहाँ तो हमारा फंदा है, इसलिए हमें नकली फंदा बनाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक, देखिए ठीक लग रहा है ना। तो इसलिए आपको वीडियो अंत तक देखना चाहिए। बहुत छोटी-छोटी बातें होती हैं जिनको हमें समझने की ज़रूरत है अच्छी बुनाई करने के लिए। बस इस तरह से हम अपने फंदों को बंद करेंगे। ये जो ट्रिक मैंने आपको बताई है अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। लाइक का बटन दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, मित्रों के साथ शेयर करें। आप लोगों के सहयोग से बहुत अच्छा हमारा चैनल चल रहा है। देखिए हम फिर से आ गए उसी जगह पर, फिर से एक नकली फंदा हमें बनाना है, ठीक, और फिर बस आगे बढ़ना है। तो बहुत अच्छी मैंने आपको ट्रिक बताई है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये ट्रिक कैसी लगी।
अब एक बात है कि इसकी लंबाई कितनी रखी जाए मफलर की, तो अगर ढीला बुना हुआ है थोड़ा सा तो लंबा होगा ही ये, इसलिए बासठ से पैंसठ इंच तो नॉर्मल लंबाई होती है।
झालर अलग से।
आपको रखना है तो सत्तर इंच तक रख सकते हैं, लंबा रखना है तो पहनकर तो वो बहत्तर इंच हो ही जाएगा, लंबा हो ही जाता है। आशा है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। sarada knitting channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।